हे गाइस, जय हिंद। एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। सो I hope आप सब अच्छे से अपनी प्रिपरेशन कर रहे हों। और यहाँ पे जो हमारी प्रैक्टिस क्लास आज की सिक्स होने वाली है, इससे पहले जो practice class five, four, three, two, one and all those subjects जो कि आपके प्लेलिस्ट बनी हुई है, I hope आप वो सारे के सारे जो सब्जेक्ट हैं वो प्रिपेयर करते हुए चल रहे होंगे। और लाइन से वन बाय वन, अगर जिस दिन ये क्लास नहीं भी आती है तो आप कोशिश करें कि जो प्लेलिस्ट में लगी हुई है क्लास ऑलरेडी से अवेलेबल है उसको आप कवर करें। बहुत सारी मैराथन अवेलेबल है, उसको आप कवर करें। जितने ज़्यादा नंबर ऑफ़ क्वेश्चंस आपके कवर हो जाएंगे उतना ही ईजी आपको एंट्रेंस एग्जाम में लगेगा। ठीक है, हो सकता है आप ऑप्शंस एलिमिन आपको एग्जैक्ट आंसर ना पता हो, बट आप ऑप्शंस एलिमिनेशन यूज़ करके वो कहीं ना कहीं क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हो। एक सेशन मैं लूँगा, अभी नहीं, थोड़े दिन बाद, जिससे आप पहले अभी थोड़ा सा नॉलेज गेन कर लो, उसके बाद आप देखिए कि किस तरीके से ऑप्शंस एलिमिनेशन भी काम आता है। ठीक है, वो बात की बात है, क्योंकि वो ऑप्शन एलिमिनेशन भी तभी आप यूज़ कर पाओगे जब आपको थोड़ी बहुत बेसिक सी नॉलेज हो जाए। तो वो बेसिक सी नॉलेज तभी होगी जब आप नंबर ऑफ़ क्वेश्चंस कर लोगे। ओके, स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन है सेकेंड बैटल ऑफ तरायन। ठीक है, सेकेंड बैटल ऑफ तरायन कब हुआ था? One thousand twelve hundred ninety A D, one zero three eight A D या फिर इलेवन नाइन्टी टू में। तो देखो, फर्स्ट बैटल पूछे तो इलेवन नाइन्टी वन में हुआ था और सेकेंड बैटल पूछे तो इलेवन नाइन्टी टू में हुआ था। That means आपका जो करेक्ट आंसर बनेगा option number D is the right answer for this question. Cool, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा, three gems of Tamil poetry. ठीक है, तमिल पोएट्री के हमें थ्री जेम्स देखने को मिलते हैं। तो वो थ्री जेम्स कौन कौन से हैं? पुगालेंडी, कंबाना और क्या होगा ये आपसे पूछा है। मतलब दो के नाम तो दे दिए हैं, थर्ड वाला जो है उसका नाम पूछ रहा है, तो वो आपको यहाँ पे बताना है। ठीक है, तो यहाँ पे आप ध्यान रखना, three gems of Tamil poetry की बात करें तो पुगालेंडी, कंबाना और विमाना, सॉरी कुटाना। ठीक है, डी सी ऑप्शन आपका करेक्ट होगा, पुगालेंडी, कंबाना और कुताना। ये थ्री जेम्स हैं तमिल पोएट्री के, याद रखेंगे आप। और देखो, मैं आपको पहले बता दूं कि ये जो हम प्रैक्टिस क्लासेस कर रहे हैं इसमें हम कुछ लेवल वाले क्वेश्चंस कर रहे हैं, अच्छे लेवल वाले क्वेश्चंस कर रहे हैं। ठीक है, तो जो बेसिक वाले क्वेश्चंस हैं थोड़ा थोड़ा वो हमने बीच बीच में डाले हैं, नो डाउट, बट आपसे मैं यही एक क्या करूँ, रिक्वेस्ट ही करूँ, है ना। और रिक्वेस्ट क्या, देखो यार, जो आप सीरियस हो अपने लिए तो डेफिनेटली आप अपने आप से क्लासेस कर रहे होगे। ठीक है, एंड I can see कि बच्चे स्टूडेंट्स जो हैं वो क्लास कर रहे हैं। ओके, प्लेलिस्ट से भी कवर कर रहे हैं, मैसेजेस वगैरह डालते रहते हैं, कुछ ना कोई पूछता रहता है कुछ ना कुछ, तो वो पता लगता है। ठीक है, तो I hope आप भी उनमें से हैं। तो कहने का मतलब ये है कि आप ये वाले जो न्यू सेशंस हैं वो भी देखें, लेकिन जो पुराने सेशंस लगे हुए हैं उनको आप इग्नोर मत करना, ठीक है, इग्नोर नहीं करना। आगे बढ़ते हैं। Rigveda contains how many hymns, ठीक है, तो ऋग्वेदा से आपको कुछ पॉइंट्स याद रखने हैं। क्या कि ये ओल्डेस्ट वेदा अगर पूछे तो आपको ऋग्वेदा का नाम याद रखना है, ठीक है। मंडल्स कितने हैं इसमें, दस मंडल पाए जाते हैं। और हिम्स कितने हैं इसमें, तो वन ज़ीरो टू एट आपको हिम्स, मतलब कह सकते हो आप यहाँ पे जो हिम्स हैं वो ऑप्शन डी यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा, वन ज़ीरो टू एट हमको देखने को मिलते हैं। ये कुछ बेसिक सी डिटेल्स आप यहाँ पे याद रखिएगा। और आयुर्वेदा की बात आए तो भी आप यहाँ पे ऋग्वेदा का नाम याद रखेंगे, ठीक है, आयुर्वेद। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है। और यहीं पे आप ये भी याद रखिए कि जो आपका ये सामवेद है, ठीक है, ये आपका म्यूज़िक से रिलेटेड है, ठीक है। और ये जो आपका यजुर्वेद है तो इसमें आप आर्करी याद रखना, ठीक है, तीरंदाजी वगैरह। ओके, एक और बच रहा है अथर्ववेद, ठीक है, तो अथर्ववेद जो है उसमें आपका ब्लैक मैजिक याद रखना है, ठीक है। तो ये कुछ आपको डिटेल्स याद रखने, डायरेक्ट क्वेश्चंस पूछते हैं आपको यहाँ पे, ठीक है। आगे बढ़ते हैं हम फिलहाल के लिए one zero two eight correct answer. Next question, how many Upanishads do we have? तो हमारे पास कितने उपनिषद्स हैं? One thousand twenty, one thousand twenty, option same हो गए बट उसमें से आंसर नहीं होगा, ठीक है। आपका करेक्ट आंसर बनेगा वन ज़ीरो एट, ठीक है। उपनिषद्स हमारे पास वन ज़ीरो एट है। Okay, moving on, next question, इस क्वेश्चन का आंसर सी होगा। आगे बढ़ते हैं। Parushni is the Rigvedic name of. तो मैंने आपको कुछ क्लास अगर पहले आप देखोगे किसी प्रैक्टिस क्लास में मैंने आपको बताया है कि जो अस्किनी है वो किसका नाम है, ठीक है, जो शतुद्री है वो किसका नाम है, ठीक है। इसी तरीके से आपका जो कुछ रिवर्स है उनका जो ऋग्वैदिक नेम है, ओल्ड नेम है, वो पूछता है, ठीक है। यहाँ हम बात करें शतुद्री से सतलज नदी जिसको हम बोलते हैं आज के समय में, अस्किनी से चेनाब नदी को हम बोलते हैं आज के समय पे चेनाब, उसका पुराने का नाम जो क्या है, ओल्ड नेम क्या था, ऋग्वैदिक नेम क्या था, अस्किनी। परुषिनी का पूछ रहा है यहाँ पे, याद रखना है आपको परुषिनी का यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या बनेगा, option number A, Ravi river, ठीक है। इसको हम ऋग्वैदिक काल में परुषिनी के नाम से जानते थे। The head of Jana is called as, तो राजन, कुलापा, ग्रामनी या फिर गोपा। तो याद रखेंगे कि जना जना मतलब आप समझ सकते हो कि एक कुछ कम्युनिटी टाइप की होती है, ठीक है, कुछ ग्रुप ऑफ पीपल्स होते हैं। तो वो जो जना होता है उसके जो हेड होता है उसको क्या बोलते हैं, गोपा, ठीक है। और गोपा को हम गोपति के नाम से भी जानते हैं। तो दोनों ही नाम आप याद रखिएगा, ऑप्शंस में से, में जब देगा तो इन दोनों में से कोई एक नाम दे सकता है, ठीक है। Do remember it. आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बोलूँगा कि भाई अगर क्लास अच्छी लग रही है तो आप लाइक करके सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। आगे बढ़ने से पहले मैं आपको ये बता दूँ कि ये ई बुक है, इसको आप ले सकते हो, देख सकते हो। इसमें यहाँ पे क्या है, Reasoning, Aptitude, एलिमेंट्री मैथ्स और बेसिक Computer के आपको ई बुक मिलेगी, जिसमें आपको नंबर ऑफ़ क्वेश्चंस और, अ, जो पैटर्न्स आते हैं तरह तरह के, वो हर एक पैटर्न यहाँ पे कवर करवाने की कोशिश की गई है और आपको उन क्वेश्चंस का वीडियो के थ्रू, वीडियो के माध्यम से सॉल्यूशन भी प्रोवाइड हो जाएगा। तो ये ई बुक आप ले सकते हो, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप लिंक वगैरह देख सकते हो और बाकी WhatsApp नंबर हम शो ही कर रहे हैं तो उसको आप अवेल कर सकते हो, ठीक है। कम टाइम में आपको बेहतर अप्रोच के साथ में बढ़िया कंटेंट प्रोवाइड करने की कोशिश की गई है। क्वेश्चन पे आते हैं हम। Red data book is related to global conservation of plants and animal species, red areas of state, danger areas of state या फिर अलर्ट फॉर द कंट्री. तो रेड डेटा बुक किस चीज़ से रिलेटेड है ये पूछ रहा है। याद रखेंगे कि रेड डेटा बुक आपका रिलेटेड है option number B, red areas of state से। अगर आप ये सोच रहे हैं तो गलत हो जाएंगे, ठीक है। ये वो बच्चा सोचेगा जो तुक्का मार रहा है, लेकिन आप तो अपना टाइम दे रहे हो ना, कंज्यूम कर रहे हो, आप अपना टाइम पढ़ रहे हो ना, आप क्या मारोगे, ऑप्शन नंबर ए। कुछ ऐसे प्लांट्स, कुछ एनिमल की स्पीसीज की बात करता है जो विलुप्त हो चुकी हैं, विलुप्त जातियां, ठीक है। जैसे क्रोकोडाइल्स हम बात करें, विलुप्त हो गए हैं, ठीक है। तो इस तरीके से आपको ध्यान रखना है। Red data book option number A, global conservation of plants and animal species की बात करता है जो कि विलुप्त प्रजातियां हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, और हाँ, बैच वगैरह आप लेना चाहते हो तो भी आप व्हाट्सएप पे कांटेक्ट करके बैच में एनरोल कर सकते हो। सिस्टमेटिक स्टडी के साथ अपनी पढ़ाई कर सकते हो। हर एक सब्जेक्ट को वहाँ पे आपको पूरा करवाया गया है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, B R Ambedkar airport is at, तो कहाँ पे पड़ता है आपका बी आर अंबेडकर एयरपोर्ट? ध्यान रखना है ऑप्शन नंबर ए, नागपुर में। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन ये रहा। कोलेरू लेक कहाँ पे देखने को मिलती है आपको? कोलेरू लेक की बात करें, आंध्र प्रदेश, केरला, तमिलनाडु, जम्मू एंड कश्मीर। तो कोलेरू लेक आपको देखने को मिलती है ऑप्शन नंबर ए, आंध्र प्रदेश में।
नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा। Jayakwadi project is on which river? तो जयकवाड़ी प्रोजेक्ट आपको ध्यान रखना है ये किस रिवर पे है। Option number A Godavari river पे आपको जयकवाड़ी रिवर देखने को, प्रोजेक्ट देखने को मिलता है, ठीक है। लेकिन किस स्टेट में, तो ये आपके लिए होमवर्क है, ठीक है। एम से उसका नाम शुरू होता है। आगे बढ़ते हैं। Mount Everest also known as Sagarmatha in, Mount Everest को हम सागर माथा के नाम से भी जानते हैं, इनमें से किस कंट्री में या स्टेट में? तो माउंट एवरेस्ट को हम सागर माथा नेपाल में बुलाते हैं, ध्यान रखेंगे। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पलामू, पलामाऊ टाइगर रिजर्व आपको किस स्टेट में देखने को मिलता है? एमपी बोले तो मध्य प्रदेश, झारखंड, तमिलनाडु या फिर झारखंड। ऑप्शन सेम हो गए हैं, करेक्ट आंसर आपका झारखंड ही होगा। पलामाऊ टाइगर रिजर्व आपको झारखंड में देखने को मिलता है, ठीक है। कान्हा नेशनल पार्क आपको कहाँ देखने को मिलता है? कमेंट बॉक्स में आपका ये होमवर्क रहने वाला है, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, you found Gol Gumbaz in this state. तो इसमें से किस स्टेट में आप गोल गुंबज पाएंगे? तो गोल गुंबज आप कहाँ पाएंगे? वहीं, मतलब कर्नाटका में बीजापुर नाम से जगह है, ठीक है, ध्यान रखेंगे। आगे बढ़ते हैं। नटराजा, ठीक है, Nataraja has how many hands? Nataraj की आपने मूर्ति देखी होगी, अब आप रिमाइंड करोगे कि यार कितने हाथ होते हैं, ठीक है, तो ध्यान रखना क्वेश्चन थोड़ा सा आपके साथ खेलने की कोशिश कर रहा है, लेकिन करेक्ट आंसर आपका क्या बनेगा? एफ फॉर फोर, यानी ऑप्शन ए करेक्ट आंसर बनेगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। Bharatanatyam is the classical dance of which state? Bharatanatyam is the classical dance of which state? तो ध्यान रखेंगे भरतनाट्यम आपका है तमिलनाडु का, ऑप्शन ए करेक्ट आंसर बनेगा, ठीक है। अगर हम यहाँ बात करें उत्तर प्रदेश का, तो ध्यान रखेंगे कथक यहाँ पे आपको देखने को मिलता है, ठीक है। और अगर कथकली की बात करेंगे तो ये आपका देखने को मिलता है केरला में, ठीक है। अभी तो आपको आसान लग रहा होगा, लेकिन यही जब आप एग्जाम हॉल में बैठे होगे, आपसे पूछेगा कथकली और आप लगा दोगे उत्तर प्रदेश, घर पे आके जब आप मैच करोगे या याद आएगा आपको, तो आपको लगेगा कि अरे शिट। तो याद रखना है आपको उत्तर प्रदेश का कथक है और कथकली केरला का है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं।
So that's it for today. I hope आपको क्वेश्चंस पसंद आए होंगे। और जैसा कि मैंने आपको बताया कि आप ई बुक ले सकते हो और जो हमारी बैच अवेलेबल है उन बैच को भी आप ले सकते हो, जिससे आपको एक प्रॉपर स्टडी देखने को मिलेगी हर एक सब्जेक्ट की और बढ़िया से आपकी प्रिपरेशन भी वहाँ पे होगी। वहाँ से भी आप कंटेंट पढ़िए और फिर यहाँ यूट्यूब से हमारी जो एम सी क्यू सेशन हो रहे हैं इसको आप करिए, तो कुल मिला के ओवरऑल आपका पूरा कवर हो जाएगा। ठीक है, कोशिश यही करी जाएगी कि आपको एक अच्छे लेवल तक ले जाएं। देखो फ्यूचर तो किसी ने नहीं देखा है, हमारे हाथ में क्या है, मेहनत करना। मैं हर एक वीडियो में बोलता रहता हूँ, ठीक है, तो वो मेहनत हमको अभी करनी है। रिजल्ट क्या होगा वो तो ऊपर वाले के हाथ में है भाई। और सब कहते हैं कि मेहनत करोगे तो फल ज़रूर मिलेगा। तो मेहनत करिए, लगे रहिए, पढ़ते रहिए, मुस्कुराते रहिए, टेंशन नहीं लेने का, अच्छे से पढ़ने का। कुछ भी टिपिकल या डिफ़िकल्ट नहीं है, वो तब तक है जब तक आप उस चीज़ को पास से जाके क्या नहीं करते हो, पहचानते नहीं हो या उसके बारे में पढ़ते नहीं हो। ठीक है, जब आप एक छोटी सी स्टोरी बताऊं तो जब आप पैदा हुए थे तब आपको ए बी याद करना भी टेढ़ी खीर लग रहा था। ठीक है, आप में से जो मैथ्स पसंद करते हैं वो स्टार्टिंग में टू वन ज़ा टू और ये याद करने में भी आपको कठिनाई हो रही थी, बट धीरे धीरे जैसे आपकी मम्मा ने, आपके पिताजी ने सिखाया आपको, आपके टीचर ने, आपके गुरु ने सिखाया आपको, धीरे धीरे आप चलते गए, पढ़ते गए और अब आपके लिए वो क्या है, कुछ नहीं है, क्योंकि आप उस फेज से होके गुजर चुके हो, इसलिए आपको पता है और सब चीज़ें आपको याद हैं। ठीक है, तो इसलिए वो चीज़ कठिन तब तक लगती है जब तक हम उस पर क्या नहीं करते हैं, मेहनत नहीं करते हैं। अगर आपको स्विमिंग सीखनी है, तैरना सीखना है, तो नदी में तो उतरना पड़ेगा, अदरवाइज़ आप दूर खड़े होके यही बोलोगे कि नदी बहुत गहरी है। ठीक है, अब इसका मतलब ये नहीं कि कूद ही जाना, ठीक है, मैं आपको एक चीज़ बता रहा हूँ। Okay, so don't do this kind of activity. ठीक है, आप प्रॉपर ट्रेनिंग लीजिए, स्विमिंग की हो या किसी भी चीज़ की हो, है ना, प्रॉपर ट्रेनिंग के बाद ही वो चीज़ें करनी चाहिए। और वही आप अभी कर रहे हो, क्या कि आप प्रॉपर यहाँ पे क्लासेस कर रहे हो, प्रॉपर अपने स्टडीज़ को टाइम दे रहे हो और आगे बढ़ रहे हो और अपना जो नॉलेज है वो बढ़ाते जा रहे हो। ये नॉलेज देखो काम तो ज़रूर आएगी आपको, आज नहीं तो कल। आप कोई कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में बैठोगे वहाँ पे भी काम आएगी, याद करोगे तब डेफिनेटली। तो टाइम वेस्ट मत करो, अच्छे से प्रिपरेशन करो और लगे रहो। अपना ख्याल रखिए, अपने घर वालों का ख्याल रखिए, बने रहिए, पढ़ते रहिए, मुस्कुराते रहिए। जय हिंद, जय भारत। कोई भी दिक्कत परेशानी किसी भी तरीके की आपको कठिनाई आ रही है तैयारी करने में तो भी आप हमें बेझिझक डाउट्स जो है वो पूछ सकते हो, ठीक है। Don't worry about it. All the best. जय हिंद, जय भारत।